Hey what's up guys, host Rohit back with new video. और मार्केट यहाँ पर हर दिन गिरते जा रहा है, यानी अभी करंटली काफ़ी सारी गिरावट हमें मार्केट में देखने को मिली। बहुत से लोग जो पहले ग्रीडी हो गए थे, जो बोल रहे थे कि अरे मार्केट रिकवर कर गया रिकवर कर गया, अभी यहाँ पर थोड़े चिंता में है ज़रूर। आप आप में आप में से भी बहुत से लोग होंगे, बहुत से लोगों को ऐसा लगा होगा, जो नए नए हैं स्पेशली उन्हें लगा होगा। तो थोड़ा अभी आपने भी देख लिया कि सिचुएशन क्या थी। कुछ महीनों पहले मैंने कहा था कि थोड़ा अपना पोर्टफोलियो है वो अभी करंटली फार्मा और कंज्यूमर बेस्ड प्रोडक्ट्स के ऊपर थोड़ा शिफ्ट कर दो, क्योंकि सिचुएशन ख़राब चल रही है, थोड़ी काफ़ी ख़राब चल रही है। और जो बाकी का पोर्टफोलियो है वो लॉन्ग टर्म के लिए पकड़ो। शॉर्ट टर्म के लिए pharma and consumer products, long term के लिए जो बाकी के एन बी एफ सी है, बैंकिंग है, बाकी के जो सेक्टर्स है जो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जूझ रहे हैं, ऑटो भी हो गया उसमें, तो वो थोड़े लॉन्ग टर्म के लिए पकड़ के चलो, क्योंकि सिचुएशन ऐसी चल रही है, मार्केट ही वैसा चल रहा है। इसकी वजह से यहाँ पर एक नॉर्मल एक एक एवरेज इन्वेस्टर इन्वेस्टर की बात कर रहा हूँ, जो गैम्बलर की बात नहीं कर रहा, एक इन्वेस्टर की सोच वैसी होनी चाहिए। तो वेल यहाँ पर हम देख सकते हैं मार्केट में काफ़ी सारी गिरावट देखने को मिली है, बट हमें अभी क्या करना है, क्या हमें अभी डरना है या सेल करना है? बहुत से लोग ऐसी चीज़ करते हैं कि जब मार्केट ऊपर जाता है, चल रहा है चल रहा है काफ़ी देर चल रहा है, तो सोचते हैं अरे मार्केट तो ऊपर जा रहा है ऊपर जा रहा है ऊपर जा रहा है, अभी बाय कर लेते हैं। तो जब वो बाय कर लेते हैं उसके बाद ऐसा होता है कि मार्केट गिरने लग जाता है, मार्केट गिर जाता है गिर जाता है गिर जाता है और वो डर जाते हैं और मार्केट को सेल कर देते हैं। उसके बाद मार्केट वापस ऊपर चलने लग जाता है चलने लग जाता है, बाद में वापस बाय कर लेते हैं, बाद में वापस मार्केट नीचे आ जाता है, वापस वो सेल कर देते हैं। ऐसे उनके जीवन में कभी उन्हें प्रॉफिट होता है नहीं है, होता है तो बहुत कम होता है और वो उनके पास शायद रहता नहीं है, वो वापस मार्केट के पास चला जाता है। हमें वैसा बिल्कुल भी नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं करना। अगर कभी टाइम हो तो ये एक बुक है और ये भी एक बुक है, मेरी नहीं है ना ही कोई पेड प्रमोशन है, ये इतनी फेमस है, मैं तो छोटा आदमी उनके सामने, तो ये कभी पढ़ लो, शायद आपको मेरी बातें ये पढ़ने के बाद तो एटलीस्ट समझ में आ जाए। तो हमें अभी करना क्या है, ये मार्केट फॉल में एक एवरेज इंटेलिजेंट इन्वेस्टर यहाँ पर ऐसे स्टॉक्स खरीदेगा जो उसे लॉन्ग टर्म में जाके काफ़ी ज़्यादा फायदा देंगे, क्योंकि अभी वो डिस्काउंट में मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो डिस्काउंट में मिल रहे हैं। जब भी यहाँ पर माल बिकता नहीं है किसी स्टोर में, तो वो स्टोर क्या करता है, उस जो चीज़ होती है उसकी प्राइस कम कर देता है। तो जो जिस चीज़ की प्राइस ऊपर होनी चाहिए एक्चुअली में, वो नीचे हमें डिस्काउंट में मिलने लग जाती है। वैसे ही काफ़ी स्टॉक मार्केट में अभी सेल चल रही है काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक्स में, और सेल में हम फालतू स्टॉक्स नहीं खरीदते, सेल में हम सिर्फ अच्छा माल खरीदते हैं। तो वैसे ही यहाँ पर हम देख सकते हैं Larsen and Toubro, Larsen and Toubro पहला स्टॉक है हमारा जो हम यहाँ पर बाय करेंगे। ब्रेकिंग न्यूज अभी अभी आ गई है, breaking news Dow rides tech stimulus hope higher, तो इसके बारे में बात करेंगे, स्टिमुलस के बारे में, ये भी काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। लार्सन एंड टुब्रो हमारा पहला स्टॉक है, L and T for example, for kind information, example नहीं, तो यहाँ पर ये पहला स्टॉक है जो हमें यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए अभी बाय करना है। अगर हम इसे मंथली चार्ट के हिसाब से देखें तो L and T corona virus की वजह से काफी ज्यादा इफेक्ट हो गया है, जिसकी वजह से ये काफी ज्यादा नीचे आ चुका है। इसकी पोटेंशियल आप देख सकते हैं कितनी अच्छी पोटेंशियल है इसकी। अभी हमें ये बस एट फिफ्टी रुपीज में मिल रहा है। कुछ अगर कोरोना वायरस के पहले जिंदगी में किसी ने सो, सोचा नहीं होगा कि हमें एल एंड टी इस रेट पे भी मिल सकता है। तो आप देख सकते हैं अभी एल एंड टी काफी हमें सस्ते दामों में मिल रहा है अभी के लिए। तो L and T obviously India की टॉप यहाँ पर कंपनी आती है, इनका टॉप कंपनीज में से आती है। ये फर्स्ट स्टॉक होगा जो आपको यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए कभी भी गिरते हुए मार्केट में बाय नहीं करना होता है, लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना होता है। ओके, सेकंड यहाँ पर ये स्टॉक नहीं है, ये है एक E T F, E T F fund है। यहाँ पर ये आप एक स्टॉक की तरह बाय कर सकते हो, इसलिए मैं इसमें ही इसे इंक्लूड कर रहा हूँ। ये है निप्पॉन इंडिया का ई टी एफ, इसे निफ्टी बीस बोलते हैं। अगर आप एन बीस भी डाल दो तो भी आ जाएगा, निफ्टी बीस डाल दो तो भी आ जाएगा। ये होता क्या है, ये फिफ्टी स्टॉक्स का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे निफ्टी चलता है वैसे ये चलता है। निफ्टी कल ऊपर जाएगा तो ये ऊपर जाएगा, निफ्टी कल नीचे आएगा तो नीचे आएगा। निफ्टी कोई पर्टिकुलर स्टॉक नहीं, ओवरऑल निफ्टी, निफ्टी में कोई स्टॉक यहाँ पर यहाँ पर चेंज हो गया, एक्सचेंज हो गया, तो इस ई टी एफ फंड में भी वो एक्सचेंज हो जाएगा। सो, ये निफ्टी की तरह यहाँ पर चलेगा। जिसे भी यहाँ पर निफ्टी बाय करना होता है लॉन्ग टर्म के लिए, वो यहाँ पर निफ्टी भी, ऐसे जो ई टी एफ फंड होते हैं निफ्टी बीस की तरह, वो बाय कर लो। और इनमें लॉन्ग टर्म में कभी भी आपको लॉस बिल्कुल भी नहीं होगा, कभी भी बिल्कुल भी नहीं। जो यहाँ पर वर्किंग का जो लोग हैं उन्हें मैं कहना चाहता हूँ कि आपका जब भी कोई सैलरी आएगी थोड़ा सा पार्ट निफ्टी बीस में डाल दो, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म में आगे जाके एक आपकी रिटायरमेंट प्लानिंग समझ के ले लो, एज इन ये स्टॉक है, क्योंकि स्टॉक नहीं ई टी एफ बोलूंगा, क्योंकि ये हमारे इंडिया के मार्केट की तरह चलता है और स्टॉक मार्केट तो आप सभी को पता है कैसे जाएगा। तो stock market overall total Nifty हमें पता है कि अच्छा ग्रोथ देगा पर ईयर, यहाँ पर एटलीस्ट दस परसेंट पंद्रह परसेंट ग्रोथ देगा, तो एटलीस्ट वो उतना आपको ग्रोथ देगा। और जब स्टॉक मार्केट गिरता है, जब स्टॉक मार्केट गिरता है तब इनमें बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है बाइंग करने की। ओके, यहाँ पर हमारा स्टॉक है S B I, State Bank of India, आप सभी को पता है one of the top banks in India. आप देख सकते हैं लॉन्ग टर्म ने इसमें हमें अच्छा रिटर्न भी दिया और अभी ये एक ऐसे पोजीशन पे है, ऐसे पोजीशन पे है जहां पर एक बढ़िया सा बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल गया है, बढ़िया सा बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल गया। और जब मार्केट रिकवर करेगा तो आप देख सकते हैं इसका पोटेंशियल कितना ज़्यादा होता है। यहाँ पर कोई पैसा डबल करने वाली स्कीम नहीं है ये, बट ऑनेस्टली आप देख सकते हैं यहाँ पर इवेंचुअली मार्केट रिकवर होने के बाद इन the long run ये यहाँ पर डबल भी कर सकता है।
So this is one of the thing which you should buy. थोड़ा यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी और मिल सकती है अगर मार्केट और गिरता है। यहाँ पर अभी अभी न्यूज़ आई है कि स्टिमुलस यहाँ पर आने की आशंका है, तो शायद मार्केट यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट करेगा एक दो दिन जब तक यू एस में स्टिमुलस नहीं आता। देखते हैं गिरता है यहाँ पर कंसोलिडेट करता है, बट यहाँ पर अगर आपको और नीचे यहाँ पर बाइंग पोजीशन मिली तो जरूर उठा लेना। Okay, next stock is Bajaj Finance. Bajaj Finance आप सभी को पता है, बार बार मैं नाम रिपीट ले रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों को यहाँ पर समझ में नहीं आता, इसलिए बजाज फाइनेंस हमारा एक स्टॉक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बजाज फाइनेंस ने लॉन्ग टर्म में हमें क्या बढ़िया रिटर्न दिया है, क्या बढ़िया रिटर्न दिया है। ये जो फॉल थी यहाँ पर, ये कोरोना वायरस की फॉल है, ये कोई और फॉल नहीं है, कोरोना वायरस की फॉल है, और इसमें कितना ज़्यादा नीचे आ गया था। यहाँ पर ये ऑलमोस्ट दो हज़ार को मिल रहा था और इसने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पर लोगों का पैसा इसी फॉल में यहाँ पर seventy to eighty percent gain दिया है इसने अभी तक ऑलमोस्ट हाई हाई तक। यहाँ पर अगर हम एवरेजली देखा जाए तो वापस फॉल से ऊपर ये और नीचे आ सकता है और नीचे बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अगर मार्केट गिरेगा तो ये भी ज़रूर गिरेगा और काफ़ी और ज़्यादा नीचे गिरेगा और ज़्यादा नीचे बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी और आपको ये थोड़ा थोड़ा करके एटलीस्ट आपको ये बाय करना है, एटलीस्ट थोड़ा थोड़ा करके आपको ये बाय करना है for a long longer period of time. ये काफ़ी अच्छा इसमें पोटेंशियल रखता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड तक चला गया था और अभी थ्री थाउजेंड ट्वेंटी एट पे मिल रहा है। तो यहाँ पर ये ऑलमोस्ट, और अगर नीचे गिरा ऑलमोस्ट ये टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास अगर आप आ जाता है तो आपको इसमें ज़रूर बाइंग करनी है फॉर लॉन्ग टर्म, ज़रूर और ज़रूर करनी है इसमें। Okay, our next stock is I T C. I T C हमें देख सकते हैं, बहुत से लोग अभी थोड़े कंट्रोवर्शियल हो जाएंगे, बोलेंगे कि रोहित यहाँ पर I T C तो गिर रहा है, तुम यहाँ पर हमें बाय करने क्यों बोल रहे हो? क्योंकि ये लॉन्ग टर्म पीरियड में आपको काफ़ी अच्छा गेन दे सकता है। ये अपने ज़िंदगी के ऐसे पोजीशन में है जहाँ पर ये अपना ऑलमोस्ट लो पे चल रहा है और शायद अगर ये एक बार यहाँ से निकल गया ना, ये बार एक बार यहाँ से निकल गया, थोड़ा रुको इसमें, थोड़ा इसमें रुकने की, इसमें थोड़ा पेशेंस रखने की ज़रूरत है। आपके वॉच लिस्ट में ये स्टॉक ऐड करके रख लो और इसे पेशेंटली ऑब्जर्व करते रहो, पेशेंटली इसे ऑब्जर्व करते रहो। हमें यहाँ पर एक सपोर्ट नजर आ रहा है ऑलमोस्ट वन फिफ्टी पे, तो वन फिफ्टी तक ये जब आएगा आपको इसमें थोड़ी सी बाइंग करनी है। अगर इसके नीचे भी जाए तो भी आपको थोड़ा होल्ड करना है, बिल्कुल भी सेल नहीं करना। अब देखना है कि मार्केट कैसा रिएक्ट करता है। मार्केट यहाँ पर अगर रिवर्सल दिखाए उस टाइम तक तो आप में इसमें एक कंप्लीट बाइंग करनी है और लॉन्ग टर्म के लिए इसे पकड़ के रखना है। इसमें लॉन्ग टर्म में काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ये बस दो सौ तीन सौ वाला शेयर नहीं है, ये थाउजेंड भी जा सकता है इन the long run.
जा सकता है, क्योंकि इसका जो बिजनेस है अभी कंप्लीटली टर्न ओवर हो रहा है। अब जी हम जैसे रिलायंस देख रहे हैं, रिलायंस का एक टर्नओवर आ गया था पूरे कंप्लीट बिजनेस में। वो तो पहले सिर्फ ऑयल कंपनी थी, अभी टेलीकॉम में भी आ गई, रिटेल में भी आ गई, इसमें आ गई, उसमें आ गई। वैसे भी I T C में एक रिवॉल्यूशन हो रहा है जिसके वजह से अभी ये I T C में भी ये हमें ये चीज़ देखने को मिल सकती है। वेल फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। It's host person in my next one.
Drop the bomb. Jihad bitch.